जी तो आज मैं अपने प्यारे वीवर्स के लिए लेके आई हूँ करोना वाइरस के मास्क घर पे किस तरह बनाएंगे इसके लिए हमें एक फैबरिक चाहिए मेरे पास थिक फैबरिक है और ये टू लेयर्स में है इसे अल्रडी अंदर एक लेयर है आप चाहें तो सिंपल भी उसकर सकते हैं लेकिन आपको नीचे इंटरफेस लगाने पड़ेगी ठीक है और सेंपल के लिए एक मैंने मास्क लिया है इसकी मेयर्मेंट्स के लिए और ये मेरे पास कुछ लास्टिक हैं ये थेन वाले लास्टिक हैं और ये तक्रीबन फाइव इंचिस जो है इसकी लेंथ है और आगे इसका जो असान तरीका है वो ये है कि हम इसको मैयर्मेंट्स के मताबिक तक्रीबन साड़े तीन इंच है ये साड़े तीन चार इंच के बड़ है तो मैं इसे पांच साड़े पांच रखूंगी अंदर मोरने का हिसाब भी आजएगा ये देखें ये मेरे पास फैबरिक है ये खुला फैबरिक है ये इसकी रॉंग साइड है इसको मैं फोल्ड कर लूँगी इसको मैं चारी हूँ कि मैं इससे ज्यादा यूटलाइस करूँ इस कपड़े को और ज्यादा मास्क बनाऊ ये देखें मैंने इसको 1,2,3,4 लेर्स में फोल्ड किया तो इसकी आगई कुछ मेयरमेंट्स इस तरह से ये देखें ये तक्रीबन 6 इंच के करीब है हम सारा मोडेंगे तो उस तरह ये तक्रीबन बराबर हो जाएगा और इसकी जो विर्थ है चुडाई है वो हम रखेंगे ये तक्रीबन 6,5 इंच है 7 इंच के करीब करीब है 6,5 इंच से 2 नमबर ज्यादा ठीक है टू पॉइंच ज्यादा है अब हम देखेंगे हमारी तक्रीबन 7 इंच पे कहां आ रही है 7 इंच पे ये है हमारा निशान ठीक है ये एक रफली हमने कर लिया ठीक है 7 इंच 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 जी टाइम ने टू टाइम ही रखोंगी फोल्डिंग का शायशाब रखोंगी जो एकस्ट्रा हुआ वह मैं काड़ दूंगी तो हमने सेवन इंचिस पर जैसे के मैं आपको पहले पताया वागी अंदर फोल्डिंग में डालूंगी तक्रीबट आठ इंच का मैंने इधर लगा लि ठीक है और यह मेरे पास एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको भी मैं आपको यूटलाइस करके दिखाऊंगी इसको हम दूसरे रुख बनाएंगे इसको बीच में से काट देंगे इसके बाद हमने इसकी एक डबल फोल्ड जो है यहां हाथ रखके इसको हमने काते हैं पिल्कुल हमारा equally cut होगा इंशालला जी तो देखें यह मैंने सब को cut कर लिया है 1,2,3,4,5,6,7,8 माशालला मेरे 8 मास्क रड़ी होंगे तो अब हम यूँ करते हैं यह मास्क पड़के एक मास्क के कपड़ा लेके हमने इसके चारो तरफ हमने इसको फोल्ड कर देना है ठीक है इसके चारो तरफ फोल्ड करेंगे और चुमकि मैं rubber से बना रही हूं तो इसके दो तरीके हैं दोनों तरीके मैं आपको बताऊंगी ठीक है तो इसको चले हम मोड़ लेते हैं मशीन की मतब्द से यह है मेरी मशीन अब मैं मशीन पर बैठके तो इसको मोड़ लूँगी अब इन सब को रखके हम इकोली मोड़ लेंगे बहुत बरीक सी इसको वस एक हमने फिनिशिंग लुक देनी है और और कुछ नहीं करना इस तरह चारो तरफ से इसको मोड़ ले लें यह तो देखें यह चारो तरफ से बहुत अच्छे से फोल्ड हो गया अब हम क्या करेंगे यह मैंने जो 55 इंचिस की काटी है बरीक लास्टिक एक हमने इधर टक लगाना है टकिन इसको करना है इसको इसको इसके साथ हम लगा देंगे और दूसरा हम इसके साथ लगा देंगे यह देखें आप अंदाजे से कर लें आप 1.5 इंचिस का डिस्टंस रख लें इसके और इसके बीच में मैंने अंदाजे से किया है और दूसरी साइड पे भी सेम रपीट करेंगे इसको यह लगा के तो मैं अब आप चाहें तो इसको मार्किंग कर लें मार्किंग चौक से यह जैसे मुझे कम लग रहा है फरक फासला इसका इसको मैं सेट कर लेती हूँ और आफ इंचिस के डिस्टेंस पे और अब मैं इसको सलाई लगा के आपको दिखाती हूँ मुझे यहां पे डबल सलाईयां लगानी है ताकि यह टूटे ना क्योंकि टूट जाते हैं ठीक है दोनों साइडों पे सलाई लगा के तो मैं आपको फिनिशिंग करके प्रदा तो मैंने दूसरी तर ठीक है इन तू प्लीट्स पे हमने पिन रहके जो है इसको एक अपना सेट कर लेना है ताकि हमें मुझें पिन ना हो सलाई लगाने में ठीक है यह प्लीट्स को तोड़ा सा परशान होने की जरूत नहीं है यह इनशाला ये पिन से सेट कर लें तो इन्शाला आपकी प्लीट सभी बनेंगे ठीक है मैं इसको यहां भी सलाई लगा लूँगी दोनों तरफ फिर मैं आपको सलाई लगा के दिखाते हैं जी तो देखें प्लीट स्टालने के बाद इसकी शगल कुछ ऐसे है जी तो यह देखें रिजल्ट मास्का यह कवर्ड है हर तरफ से रह जी इसमें हर तरफ से कवड़ा उपर से भी नीचे से भी जो बजार में मिलते हैं वह बहुत जो बजार से जो लेके आई हूं आई हो आपको दिखाया मैंने वह बिलकुल कागस था और यह देखें यह मेरा फाइनल चेप मास्की जी अभी इस रड़ी पो गॉइंग ऑन जॉप नाव अलहमदुलिल्लाही सेफ ओके जी तो दूसरा मास्क कुछ मैं इस स्टाइल का बनाऊंगी यह मैंने यह देखें मेर्मेंट्स हैं यह थर्टीन सेंटीमेटर और दें तेंटी सेंटीमेटर प्रों की गुलाई है तो यह मैंने काट लिया और यह जो पहले मैंने काट के रखे हूएं आपके सामने यह देखें इनी मास्क की बैक साइड पे कि मैं रखके इसको इंटरफेस करूंगी यह इस तरही रखके इसको मैं और बराबर बिलकुल इसके रखके तो आइन कर दूँगी कुछ इस तरह से ठीक है और देखें हमने हम दोनों कुपरों पर यह लगा लिया है अब जो है इसकी साइड से सारा थोड़ा थोड़ा रखके लाइक मैं आपको कट कट कर दिखाती हूँ यह करीबन अब इंच करके हमने यह सारा यह साइट से काट लेना इधर से यहां से और यहां से सारा कट करके मैं आपको देखे अजी तो देखें इसके सारे एज्जिस जो है मैंने सारे एज्जिस को मोड लिया और इसकी फाइनल कुछ लुक इस तरह होगी यह देखें एक नीट एंड क्लीन लुक आ गई है अब क्या करना है हमने हमने यहां से यह राउंड था थोड़ा सा बड़ी जो शेप है यहां से खुल है इस पर हमने रखके इसकी यह साइडों पर सारा हमने स्टिच कर देना है इन दो को यहांने जोईन करना है याद रहे कि जो कम चोड़ा हिस्सा वो इधर है और यह विर्थ में जो ज्यादा है वो इधर है इसको हम दोनों को बराबर रखके जोईन कर लेंगे इनको जोईन करके मैं उपको दिखा दीए जिए देखेंगे जो चोड़ा वला हिस्सा उस पर मैंने सलाई लगा लिए और यह कम चोड़ा वाला यह खुला हिस्सा इधर ठीक है अब इसको सीधा कर लेंगे जी तो सीधा करने के बाद यह दूसरी शेप मैंने डडी किया आपके लिए ये एक पिन की मदद से हम इसको टकिन करेंगे जितना हमें चाहिए ये मैं ऐसे रॉंग साइट पर ऐसे रखके तो ये लगा लूँगी आपकी सानी के लिए मुझे इस तरह सानी होगी आपके लिए भी सानी होगी ये इस तरह रखके तो हम टकिन कर लेंगे और इसी तरह दूसरी साइट पर भी लगा देती हूँ और यहां फिर मैं टांका लगाके तो आपको फाइनल लूप के साथ दिखाते हूँ यह देखें यह मेरा एक मैने छोटा बनाया है बच्चों के साइस का इसको मैने थोड़ी सीज की शेप जो मेर्मेंट कम की थी like half inch half half inch all the sides जो है उसे cut किया था तो ये छोटे बच्चे का भी ready हो गया है जी तो ये देखें ये मेरे second mask की final look ये देखें बेहतरीन ये mask ready हुआ है ये देखें ये हाथ तरह से cover है जी covered है ना full safety के साथ I hope you like my video अपना ख्याल रखेगा दोओं में याद रखेगा अलाफेश